मैच बड़ा जिल्चस्प होने वाला है क्योंकि इसलिए मैच रोमांचक होगा क्योंकि एक तरफ तो हो राजस्थान रोयल्स और दूसरी तरफ पंजाब किंग्स है अब पंजाब किंग्स की दहार उस तरीके से आई नहीं है क्योंकि 5 मैच खेलें 3 हार और 2 जीत लेकिन सामन आपके टीम राजस्थान को हरा देगी या फिर राजस्थान की टीम पांचवी जीत हासिल करेंगी अखिल से पूछ लेते बताईए अखिल मोनु शुरुआत आपने इच्छी नहीं किया राजस्थान पंजाब का मैच है मैच तो मोनु और अखिल का है ना और चलो यह कर द अच्छी फॉर्म में है पांच मैच के लिए हैं और मैंगा पांच जीते हैं क्योंकि चार तो जीते थे पिछला मुकाबला एक नहरो मार्जन से टीम हार गई लेकिन आखरी गिन तक वो टीम मैच कर लिके गई पंजाब कर दोड़ी मुझे खराब नजार आ रही है लेकिन अच्छी आपकी टीम आर रहा रहा और उसके आपने का ना मार जना ना वह तो राषिद खाने जो हिट लगाया था वह आपकी बालिग दिखाता है जितने लोग हमारे साथ आप भी जवाब दीजिए लास्ट और अब आपको आवेश खान से करवाना पड़ा आपके पर ट् सब्सक्राइब कर देते हैं कि टीम बहुत नेरो मार्जिन से मैच आरती है और टीम कप नहीं जीत पाती 2022 के फाइनल बेवियूद से छोटी-छोटी गलतियां हुई थी टॉस जीत के पहले जैसे हाथा कि इस बर भी ऐसे कुछ हुआ बोल्ट के जब दो और बचे हुए थे खास सब्सक्राइब को एक ओवर की जरूरत थी वहाँ पर आपको बोट लाना चाहिए था लेकिन शायद फोचा हुआ कि अवे तक 19-20 वे और में अच्छा किया है तो शायद एक डाव खेला कि क्या पाता बंद आज भी शमक जाए लेकिन तारीफ करनी पड़ी कि आवेश शे गिन तक मेश लेकर गए लेकिन आखरी गिन तोड़ा जिता ने पाई उच्छा का नेहीं कि तो इसे पन्जाब का मपनेशन क्या हो सकता क्व सकती है पंजाब कर देखए अगर आप देख़ए तपॉडर अब शीकर दवन जॉन बैस्ट नाम तर लगते अच्छे लगते अब जो बैटिंगा टॉप ओडर है इसने पूरी तरीके से फेल किया है अगर आप देखे कि तो शिखरदवन के रननी आए जिस तरीके के आने चाहिए अब वो 40 बनाते हैं 32 गेंद में 40 में 48 बनाते हैं वो उससे काम नहीं चलेगा बॉस यह चाहिए 35 में 70, 35 में 60 तब बल्ले बल्ले है अब जोनी बैस्टो अब नाम तो बड़ा अच्छा है जोनी बैस्टो लेकिन काम नहीं कर पाई वो अब जोनी बैस्टो साब कब चलोगे आप कब आप विद्धस भी नफ स्ट्गल करते रहोगे और यह भी हो सकता कि जोनी बैस्टो को बाहर करके नाथन एलिस एक अच्छा विकल्प हो सकता है आखिल जी मोनो इस टीम के लिए परफेक्ट राइमिंग मैंने भी बैठे बैठे सोची है कि जोनी जोनी जाओ जी टीम को जीत दिलाओ जी जोनी जाएंगे तब यह टीम मैं जीत पाएगी क्योंकि कुछ नहीं कर रहे है यार मनलब लंबा टाइम होगे इस बल्लेबास को एक अच्छ उनको मिल रहे हैं लेकिन महेंगे साबित हो रहे हैं साथ ही प्रफ सिमरं सिंग से ओपन कराओ जितेश शर्मा को नंबर तीन पे बेजो या फिर जितेश से ओपन कराओ जो कि पहले ओपन कर भी चुका है लडगा युवा खिलाड़ी आप उसको जितना टॉप अडर में मौ कर सकते हैं हमारे अंदर वो काबलियत है और है भी और एक चीज़ नोटिस करना आप भी करना कि जो डॉमेस्टिक में अच्छा करता है उसका इंपक्ट फिर आई पेल में दिखता है इन दोनों को दिखा है कई बर हम ऐसा कहते हैं कि एक प्लेयर ने मैच जिता दिया वह एक पंजाब की कमजोरी सबसे बड़ी है कि इनको टॉप और नहीं चल रहा है टॉप और को रन बनाना बहुत जरूरी है जोनी बेस्टों को बाहर बेजना बहुत जरूरी है और गेंदबाजी में भी टीम थोड़ा स्टॉगल करती है एक अच्छा स्पिनर टीम के पास नहीं ह आपने कई सारी कमजोरी गिनादी है अब लेकिन सामने जो ऑपोनेंट है वो बड़ा खतरनाक है नाम है अरा अब अगर आप लेंग लाउन देखोंगे दोस्तों तो उसमें जैस्वाल बड़ा कमाल किया है पिछले सीजन लेकिन इस पर ये सीजन थोड़ा फीका गया है लेकिन जैस्वाल बड़ा उसके बाद संजू सैंसन इस टीम के कैप्टन होंगे रियान पराग ध्रू जुरेल शिम्रोन हैटमायर रविचादर अश्वीन अश्वीन का भी इस बार उस तरीगे का इपल नहीं गया अभी तक ट्रेंट बोल्ट ने बड़ा कमाल किया ट्रें ले लो क्योंकि विकेट्स ले रहे हैं अब इस प्लेइंग लैविन को देखकर अखिल जी मुझे कोई कमी नजर नहीं आती प्लेइंग लैविन में कोई कमी नहीं है बहुत अच्छा यह टीम लगातार कर भी रही है हलाकि जब आप लगातार मैच जीत रहे होते हैं तब आपकी कहीं सारी कमियां छिम जाती है जैसे जैस्वाल की फॉर्म वह भी तक एक्सपोस हो चुकि है क्योंकि अब एक्सपोस ह अच्छी बात थी वह पहले लगातार अच्छा करते हैं लेकिन जब आपके पास बोल्ट के अवर बचे हुए थे आपको बोल्ट को लाना चाहिए था सबसे बड़ी कमी टीम किया रही और एक कमजोरी में और कहुंगा कि दुरूब जुरिल और हिटमायर को बल्लेबाजी क बहुत कम मौका मिल रहा है जब तक उनको पूरा चांस नहीं मिलेगा बैटिंग करने का यह टीम आने वाले मैचे में आई जब टीम नॉक आउट के करीब होगी ना तब स्ट्रूगल करेंगी तब टीम के ओपर भारी पड़ेगा इस टीम को शैद कुछ मैचे में चाहता हूं अखिल जी आपसे कि भई पंजाब के टीम ने दमखंदों नहीं दिखाया ना टॉप ओडर में सैम करन का ना बैट से ना गेंट से ना जोनी बैस्टो कुछ कर पाए हैं ऐसे मैसे तीन काम क्या करने होंगा कि वह आरार को हरा दे वैसे लगता बड़ा मुश्कि अब इस वीडियो से पहले हम जर्चा भी कर रहे थे कि जितेश शर्मा ओपन क्यों ना करें आपका कहाना था कि इंडियन टीम में अगर उनको खेलना है तो नंबर चार या पांच खेलना पड़ेगा लेकिन वह इंडियन टीम की बात है वह प्रस्पेक्टिव थोड़ा आल लेकिन लगातार इनका परफॉमेंस करना पड़ेगा